Good morning, good morning सभी को। तो now today we are discuss about gram positive and gram negative bacteria experiment. Okay, आज हम लोग पढ़ेंगे ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव bacteria का जो एक्सपेरिमेंट है ना, किस तरह से बताया गया कि ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव bacteria है। ओके, उसके बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले ग्राम निगेटिव और ग्राम पॉजिटिव bacteria के लिए क्या करते हैं। ग्राम निगेटिव या ग्राम पॉजिटिव bacteria, ठीक है। The technique, sorry ये यहाँ पे थोड़ा मिसप्रिंट हो गया है, थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है, तो यहाँ से the technique of staining of bacteria was given by a Dutch microbiologist Christian Gram. कौन? Christian Gram. Okay, and this technique is known as the gram stain staining technique, ठीक है। इस, इसको क्या बोला गया? Gram staining technique. Okay, on the basis of the of this gram staining technique bacteria are of two types. Gram technique जो थी क्रिश्चियन ग्राम ने यहाँ पे इसे क्या किया था, डिस्कवर्ड किया था, और इसी टेक्निक के बेस पे bacteria को टू पार्ट में डिवाइड किया, एक ग्राम पॉजिटिव और दूसरा ग्राम निगेटिव। ठीक, देखिए एक्सपेरिमेंट में कैसे होता है। सबसे पहले क्या है, bacteria ले लिए गए, कौन, बहुत सारे कुछ bacteria लिए गए। ओके, इस टाइप से bacteria ले लिए। फिर क्या किया गया, स्टेन विद क्रिस्टल वायलेट। तो ये याद रखेंगे क्रिस्टल वायलेट से स्टेन किया जाता है। फिर यहाँ पे देखिए, देखा क्या, all bacteria will be stain bluish and purple bluish. तो यहाँ पे क्या था कि जितने भी bacteria थे सारे कैसे थे, ब्लूइश या पर्पल ब्लू, ठीक, ब्लू या पर्पल ब्लू। मान लीजिए कि यहाँ पे किया गया, किया गया स्टेनिंग किससे, क्रिस्टल वायलेट से। जब क्रिस्टल वायलेट से स्टेन किया गया तो सारे bacteria कैसे निकले यहाँ पे, पर्पल, पर्पल ब्लूइश या फिर ब्लूइश, ठीक, इस टाइप से। फिर क्या किया, फिर इसके बाद में, इसके बाद में पोटेशियम आयोडाइड सोल्यूशन लिया, ठीक। फिर क्या, stain will fix due to formation of the complex of crystal violet and potassium iodide, ठीक, जिसे क्या बोला, मोर्डेंट। तो फिर क्या स्टेन का, क्या कर दिया गया, यहाँ पे फिक्स कर दिया गया, ठीक है। जब स्टेन फिक्स कर दिया गया, अब क्या किया गया, इसको डीस्टेनिंग किया गया, मतलब उसे बास किया गया, मतलब धुला गया। यहाँ पे जो bacteria था उसे बास आउट किया गया, और उसमें किसके साथ किया गया, वाटर एंड एल्कोहल से, ठीक, वाटर और एल्कोहल से क्या किया, इसे बास आउट किया। तो एक इधर मिला हमको bacteria और दो टाइप के bacteria मिले, ठीक। एक bacteria कैसे थे, जो क्रिस्टल वायलेट था, ठीक है ना, क्रिस्टल वायलेट जो था उससे स्टेन थे, और एक कैसे थे, उनका जो स्टेन था बास आउट हो गया। ओके, इस टाइप से bacteria मिले। ओके, ये ठीक है ना, इस टाइप से bacteria मिले। अब देखिए क्या हुआ कि सबसे पहले यहाँ पे बैक्टीरियाज लिए, ठीक है, bacteria ले, bacteria लेने के बाद में उनको क्या किया गया, क्रिस्टल वायलेट से स्टेन किया गया, तो सारे bacteria कैसे हो गए, स्टेन हो गए, ठीक है। स्टेन होने के बाद में उसे फिक्स किया गया और पोटेशियम आयोडाइड सोल्यूशन उसमें मिक्स किया गया। फिर क्या हुआ कि जिससे सारा स्टेन इसमें फिक्स हो गया। फिर क्या किया, थर्ड स्टेप में इन्होंने उसको बास आउट किया, किससे, वाटर एंड एल्कोहल से। जब वाटर और एल्कोहल से इन्होंने बास आउट किया तो यहाँ पे हमें दो अलग-अलग डिफरेंट टाइप के मिले, एक में क्या स्टेन था और एक में स्टेन बास आउट हो गया, तो मतलब धुल गया था, और जैसे थे पहले वैसे ही हो गए। जैसे यहाँ पे आप लोगों ने देखा, यहाँ पे जब देखिए यहाँ पे भी रेड कलर के हमने बनाए हैं, यहाँ पे भी रेड, मतलब ये प्रीवियस वाले से मैच कर रहे हैं। इसका मतलब इसमें जो था वो स्टेन बास आउट हो गया, लेकिन इस वाले में क्या है, इस वाले में जैसा स्टेनिंग के बाद आया वैसा यहाँ पे भी है, तो जिसमें स्टेन प्रेजेंट था, ठीक है, stain does not come out, मतलब जिसमें स्टेन जो है बास आउट, बास आउट नहीं हुआ वो ग्राम पॉजिटिव हो गए, ठीक है, और जिसमें बास आउट हो गया और स्टेन कम आउट, ठीक, जिसमें क्या है स्टेन कम आउट, तो फिर वो कैसा हो गया ग्राम निगेटिव, और जिसमें नहीं हुआ वो कैसे हो गया ग्राम पॉजिटिव। तो कैसे याद रखेंगे, इसमें दो ही चीजें याद रखनी है, पोटेशियम आयोडाइड फिक्स करने के लिए, दूसरा क्या है क्रिस्टल वायलेट, ठीक है। क्रिस्टल वायलेट क्या है, क्रिस्टल वायलेट एक स्टेन है जिससे क्या होता है bacteria को स्टेन किया जाता है, ठीक है। इतना समझ में आ गया। तो देखते हैं ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव bacteria में क्यों स्टेन मिला और क्यों नहीं मिला, ठीक। यहाँ पे जैसे कि अभी हम लोगों, हम लोगों ने देखा था, ठीक, जब ये ग्राम पॉजिटिव वाले में क्यों मिला, ग्राम निगेटिव वाले में क्यों नहीं मिला, तो इस चीज की भी तो जानकारी हमें पता होनी चाहिए, ठीक है। उसके लिए हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। In the cell wall of gram positive bacteria, क्या ग्राम पॉजिटिव bacteria की सेल वॉल में देखा गया तो both horizontal and vertical peptide linkage are present. देखिए ये क्या है, अगर हम सेल वॉल में देखा गया इस टाइप से, सॉरी वन मिनट, देखिए किसके बारे में, सेल वॉल, तो सेल वॉल इस टाइप से बना लीजिए ये, ठीक।
ये cell wall, okay. Cell wall में देखा कि हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, ठीक, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दो, दोनों टाइप के क्या मिले, लिंकेज मिले, ठीक, इस टाइप से, ओके, इस टाइप से यहाँ पे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों ही मिले, ठीक है। कौन से, पेप्टाइड लिंकेज, याद भी रखना है, यहाँ पे पेप्टाइड लिंकेज होता है, ओके, आर प्रेजेंट, कौन कौन से, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों किसमें, ग्राम पॉजिटिव bacteria की सेल वॉल में, ठीक है। Due to which mesh is dense, जिसकी वजह से जो यहाँ पे नेट बना है कैसा हो गया, बहुत ज्यादा डेंस हो गया। तो ड्यू टू किसकी वजह से, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों तरह के पेप्टाइड लिंकेज इसमें पाए गए, जिससे इसका नेटवर्क जो नेट था, नेट लाइक स्ट्रक्चर था, जिसे मैं हम लोग क्या बोलते हैं, जाल, ठीक है, जो इसका जाल है ना बहुत ज्यादा घना हो गया, क्या बोलेंगे, मेश is dense, मतलब जाल है जो घना हो गया हॉरिजॉन्टल और पेप्टाइड लिंकेज की वजह से। Hence the stain does not come out, जिसकी वजह से क्या हुआ, स्टेन कम आउट नहीं हुआ, ठीक। The further outer layer of the cell wall of gram positive bacteria is made of teichoic acid, ठीक है। तो टिकोइक एसिड क्या है, जो सेल वॉल है ना bacteria की, तो वो किससे बनी है, आउटर लेयर टिकोइक एसिड। तो ये चीज याद रखनी है कि टिकोइक एसिड से जो हमारी आउटर लेयर बनी होती है वो ग्राम पॉजिटिव में बनी होती है, ठीक। तो यहाँ से तीन चीजें आपको मिली हैं इस वाले पॉइंट से। एक तो पेप्टाइड लिंकेज कैसा होता है इसमें, बोथ टाइप का होता है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। और इसका मेश कैसा होता है, मेश is dense, मतलब जाल होता है बहुत घना होता है, जिसकी वजह से यहाँ पे स्टेन है क्या है, कम आउट नहीं हो पाता है, यहाँ से स्टेन यहाँ से बास नहीं होता है या यहाँ से धुल नहीं पाता है पू-, पूरी तरह से, ठीक। The further outer layer of the cell wall gram positive, तो यहाँ पे टिकोइक एसिड याद रखना, मेश is dense, और उसके बाद में पेप्टाइड लिंकेज कैसा होता है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल बोथ टाइप का, ठीक, जिसकी वजह से यहाँ पे हमें क्या मिलता है देखने को, स्टेन मिलता है एक्सपेरिमेंट में। फिर इसके बाद in the cell wall of the gram negative bacteria, अब ग्राम निगेटिव bacteria के सेल वॉल के बारे में हम लोग बात करते हैं, ठीक। तो यहाँ पे पहले बना लेते हैं ग्राम पॉजिटिव bacteria की, ग्राम निगेटिव bacteria की सेल वॉल। मान लीजिए यहाँ पे बनाएंगे, ठीक, ये, ठीक है, और ये, ओके। मान लीजिए ये क्या है, ग्राम निगेटिव bacteria की सेल वॉल, ठीक। तो इसमें देखेंगे क्या क्या होता है। In the cell wall of the gram negative bacteria either horizontal और वर्टिकल, या तो कैसी होगी, हॉरिजॉन्टल होगी या फिर वर्टिकल होगी, ठीक है, ऐसे याद रखेंगे, या तो हॉरिजॉन्टल होगी या फिर वर्टिकल होगी, ठीक है।
इस टाइप से या फिर टाइप से होगी। तो क्या है, पेप्टाइडल लिंकेज या तो हॉरिजॉन्टल होंगे या फिर वर्टिकल होंगे। ओके, ये ठीक हो गया। Due to which mesh is loose, जो इसका जाल है ना वो लूज होता है, ठीक, स्पेस ज्यादा होता है, and hence stain come out, जिसकी वजह से क्या है स्टेन वहाँ से कम आउट हो जाता है। The further outermost layer of the cell wall of gram negative bacteria is made by lipopolysaccharide. याद रखना है, लाइपोपॉलीसैकेराइड किसकी बनी होती है, लाइपोपॉलीसैकेराइड से किसकी लेयर बनी होती है, outer layer gram negative bacteria, तो टिकोइक एसिड से किसकी बनी होती है, ग्राम पॉजिटिव bacteria की। तो याद पता हो गया ना कि एक तो जो ग्राम पॉजिटिव होते हैं उसका मेस बहुत ज्यादा, मतलब जो जाल है बहुत ज्यादा घना होता है, जिसकी वजह से वहाँ से स्टेन कम आउट नहीं होता। दूसरी बात क्या है, ये टिकोइक एसिड का बना होता है, ठीक। और तीसरी क्या बात है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों ही मिलते हैं। ग्राम निगेटिव में क्या होता है, या तो हॉरिजॉन्टल मिलेगा या फिर वर्टिकल मिलेगा, जिसकी वजह से इसका जाल है उतना घना नहीं हो, मतलब घना नहीं होता है, ठीक। जब घना नहीं होगा तो फिर क्या होगा, यहाँ से स्टेन जो है कम आउट हो जाएगा। इस तरह से मान लें जैसे कि बहुत लोगों ने देखा होगा, किसे मछली पकड़ने वाले को देखा होगा, मछली पकड़ने वाले को देखा होगा, उसके पास में दो, दो तरीके के जाल होते हैं। एक ऐसा जाल होता है जो बहुत ज्यादा घना होता है, उसमें क्या करता है, जब वो मछली पकड़ता है, छोटी बड़ी मछली सारी वहाँ पे फंस जाती है उसके जाल में। लेकिन कुछ जाल ऐसे होते हैं थोड़े डेंस टाइप, डेंसिटी उनकी कम होती है। जब डेंसिटी उनकी कम होगी, उसमें दूर दूर छेद होंगे, उसके छेद जो होते हैं ना जाल के बड़े होते हैं, उसमें क्या होगा, फिर बड़ी मछली फंसेगी, छोटी मछली वहाँ से बास हो, मतलब कम आउट हो जाएगी, है ना। तो यही चीज हमको किसमें याद रखनी है, ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव bacteria में। ओके, याद रखेंगे ना, बहुत सिंपल कंसेप्ट है। अब देखते हैं distribution and habitat of bacteria, ठीक है। bacteria का हैबिटेट और डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में हम लोग जानेंगे। सबसे पहले जो हमने इससे पहले वाले लेक्चर में भी बताया था कि bacteria कैसा है, कॉस्मोपॉलिटन। कैसा है, कॉस्मोपॉलिटन। कॉस्मोपॉलिटन का मतलब होता है सर्वव्यापी, हर जगह पाया जाने वाला। Okay, in distribution and are ubiquitous, ठीक है। और कैसा होता है, यूबिक्विटस मतलब एवरीवेयर, हर जगह पाया जाता है। दे अकर्स इन वाटर, कहाँ मिलता है, वाटर में भी मिलता है, सॉइल में भी मिलता है, एनिमल में भी मिलता है, प्लांट में भी मिलता है, स्नो में भी मिलता है। और वो भी कितना, देखिए कितना negative, minus one ninety degree centigrade, minus में वो भी जीरो डिग्री पे बर्फ बन जाती है ना, और ये माइनस डिग्री मतलब ठंडे से भी बहुत ज्यादा ठंडा, है ना, उस पे भी bacteria देखने को मिलेगा। And also hot water stream, जो स्ट्रीम होती है ना हॉट वाटर की, उसमें भी देखने को मिलता है। और उसका टेम्परेचर कितना होता है, 78 डिग्री सेंटीग्रेड। तो जब इतने हाई, हाई टेम्परेचर पे मिल जाएगा और इतने लो टेम्परेचर पे भी मिल जाएगा, तो फिर क्या है, इसका मतलब ये है कि वो कैसा है, कॉस्मोपॉलिटेंट। कॉस्मोपॉलिटेंट का मतलब होता है सर्वव्यापी, हर जगह पाया जाने वाला। ठीक, आते हैं next, form and morphology of bacteria. Bacteria की फॉर्म पढ़ेंगे या फिर मार्फोलॉजी पढ़ेंगे। और इसके बाद में इस मार्फोलॉजी के बारे में हम लोग जब डिटेल में bacteria का क्लासिफिकेशन वाला लेक्चर देखेंगे उसमें और ज्यादा डिटेल में पढ़ेंगे। तो देखते हैं क्या होता है। Bacteria, bacteria are small and simple plant. कैसा है, स्मॉल और सिंपल प्लांट्स है। क्या है, प्लांट्स, ये भी याद रखेंगे, एनिमल नहीं है। ठीक, general length is two to five mu, ठीक है, although, although some form में भी अप टू सिक्सटी म्यू। तो जनरली कितने होंगे, टू से फाइव, ठीक है, और ऑल्दो फॉर्म में भी अप टू कुछ कुछ ऐसी भी मिलेंगे जो सिक्सटी म्यू से ज्यादा होंगी। अब देखिए, देखते हैं, जैसे हम लोगों ने वायरस में पढ़ा था स्मॉलेस्ट वायरसेस, लार्जेस्ट वायरसेस, वैसे bacteria भी स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट। ओके, तो smallest known bacteria is Dialister, Dialister pneumonoides, ठीक है, डायलिस्टर न्यूमोनोमोनिटिस जो कितना होता है, point one five to point three micromu. Okay, तो कितना छोटा होता है, ठीक, कौन सा डायलिस्टर न्यूमोनोमोनिटिस। तो याद रखना स्मॉलेस्ट ये पूछा भी जाता है एग्जाम में कि स्मॉलेस्ट bacteria कौन सा होगा, उसमें चार bacteria का के नाम दे देंगे, उसमें कौन सा होगा, डायलिस्टर निमोनो, न्यूमोनोनाइटिस, ठीक है, न्यूमोनिटिस। ओके, फिर इसके बाद में हम लोग क्या देखते हैं, largest known bacterium is a recently discovered bacterium. तो लार्जेस्ट है ना जो अभी रिसेंटली डिस्कवर्ड किया गया, लेकिन ये जो डायलिस्टर न्यूमोनोमोनिटिस, ठीक है, न्यूमोनोमोनिटिस, डायलिस्टर न्यूमोनोमोनिटिस है, ये कैसा है, पहले से ही नॉन bacteria है, बहुत पहले से डिस्कवर किया। तो यहाँ पे क्या है, प्यूलो प्यूलोपिसियम फिसलसोनी, ठीक है, क्या है, Pulopisium fishelsoni which is made by point three millimetre long, ठीक है, that is a largest as a smallest hyphen, ठीक है, अर्ली बैसिलस बट चिलाई।
in cockroach and Spirillum volutans were consisted considered to be largest bacteria. ठीक है, तो इसमें क्या है कि अर्लीस्ट जो था Bacillus burchellii in cockroach and Spirillum volutans were considered to be the largest bacteria. तो इसमें हम लोग क्या याद रखेंगे, इसका नाम रखेंगे इलोप-, इलोपिसिकम फिसेलेसिनो। ठीक है, इसको याद रखेंगे, हमारा लार्जेस्ट है। और कितनी है इसकी साइज, इसका कितना है, 0.3 मिलीमीटर लॉन्ग। तो ये स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट हम लोगों को याद रखना है, क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। अब देखिए ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव bacteria क्या, bacteria का थोड़ा ब्रीफ में और बहुत ही सिंपल एक टेबल के फॉर्म में हम लोग समझते हैं। तो सबसे पहले इसमें क्या है, पैरामीटर्स देखेंगे। पैरामीटर्स क्या, सेल वॉल, ठीक है, सेल वॉल थिकनेस देखेंगे, पेप्टाइडोग्लाइकन लेयर किसमें पाई जाती है, किसमें एब्सेंट होती है, टिकोइक एसिड देखेंगे और लाइपोपॉलीसैकेराइड, इसके बाद में आउटर मेम्ब्रेन, लिपिड कंटेंट और रेजिस्टेंट टू एंटीबायोटिक्स। ठीक, अब ये चीज हम लोग पढ़ेंगे एक टेबल के फॉर्म में। तो ग्राम पॉजिटिव bacteria पहले कौन सा है, ग्राम पॉजिटिव bacteria, और दूसरा कौन सा है, ग्राम निगेटिव bacteria. ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं सेल वॉल। सेल वॉल कैसी होती है, single layered smooth cell wall. कैसी होती है, सिंगल लेयर्ड और स्मूथ सेल वॉल। ओके, ये कैसी होती है, डबल लेयर और बेबी सेल वॉल। कैसी, डबल लेयर होती है और बेबी सेल वॉल होती है इस टाइप से। ओके, डबल लेयर होगी और बेबी होगी। ओके, और वो कैसी होती है हमारी ग्राम पॉजिटिव में स्मूथ होती है और सिंगल होती है। सेल वॉल थिकनेस देखेंगे, the thickness of the cell wall is 20 to 80 nanometre. ठीक है, थिकनेस कितनी होती है, 20 टू 80 नैनोमीटर किसमें, ग्राम पॉजिटिव bacteria में, ग्राम निगेटिव, सॉरी हाँ ग्राम पॉजिटिव bacteria में। और इसके बाद में अब देखते हैं ग्राम निगेटिव bacteria में, the thickness of the cell wall is 8 to 10 nanometre. तो थिकनेस कितनी होगी ग्राम निगेटिव की, 8 टू 10, और ग्राम पॉजिटिव की कितनी होगी, 20 टू 80 नैनोमीटर। फिर इसके बाद में पेप्टाइडोग्लाइकन लेयर, पेप्टाइडोग्लाइकन लेयर के बारे में देखते हैं। ये कैसी, it is a thick layer. तो पेप्टाइडोग्लाइकन लेयर कैसी होती है, ग्राम पॉजिटिव bacteria में थिक लेयर्ड होती है। Also can be multi layered, और कैसी भी हो स-, हो सकती है, मल्टी लेयर्ड। ठीक है, इट इज थिन लेयर, तो ये कैसी होती है, थिन होती है और ऑफन सिंगल लेयर। ओके, कैसी होती है, सिंगल लेयर पेप्टाइडोग्लाइकन की, किसमें, ग्राम नेगेटिव bacteria में, और मल्टी, मल्टी, मल्टी लेयर किसमें होगी, ग्राम पॉजिटिव bacteria में, ग्लाइक-, पॉली, पेप्टाइडोग्लाइकन लेयर। फिर इसके बाद में टिकोइक एसिड के बारे में जानते हैं। टिकोइक एसिड के बारे में, टिकोइक एसिड आर प्रेजेंट, किसमें प्रेजेंट होता है teichoic acid, gram positive bacteria में प्रेजेंट होता है। ओके, ग्राम पॉजिटिव bacteria में प्रेजेंट होता है और ग्राम निगेटिव bacteria में नॉट प्रेजेंट, मतलब एब्सेंट होता है। ओके।
ग्राम निगेटिव में एब्सेंट होगा और ग्राम पॉजिटिव में प्रेजेंट होगा क्या, टिकोइक एसिड, ठीक। फिर लाइपोपॉलीसैकेराइड देखेंगे, ठीक, लाइपोपॉलीसैकेराइड देखेंगे तो लाइपोपॉलीसैकेराइड इज नॉट प्रेजेंट, मतलब एब्सेंट होगा किसमें, ग्राम पॉजिटिव bacteria में एब्सेंट होगा। जो अभी हमने ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव में जब स्टेनिंग पढ़ी थी तो वहां पे हमने बताया था कि लाइपोपॉलीसैकेराइड की आउटर लेयर बनी होती ग्राम निगेटिव bacteria की, ठीक है। ग्राम नेगेटिव bacteria की आउटर लेयर किससे बनी होती, लाइपोपॉलीसैकेराइड से। वाइल टिकोइक एसिड में, टिकोइक एसिड की किसकी बनी होती है, वो बनी होती है ग्राम पॉजिटिव bacteria की, ठीक। तो वहां से भी ये पॉइंट लिया। आउटर मेम्ब्रेन, ठीक, outer membrane, membrane is not present, outer membrane is absent किसमें, ग्राम पॉजिटिव bacteria में, लेकिन ग्राम नेगेटिव bacteria में मोस्टली प्रेजेंट होती है, ओके, प्रेजेंट, यहाँ पे भी प्रेजेंट, ओके। फिर इसके बाद में लिपिड कंटेंट, लिपिड कंटेंट देखेंगे, the lipid content is very low, कैसा है, very low, very low lipid content. Lipid content is 20 to 30% किसमें, ग्राम निगेटिव bacteria में, ओके। फिर इसके बाद में रेजिस्टेंस टू एंटीबायोटिक, ठीक है, एंटीबायोटिक के, एंटीबायोटिक जो होती है उसके अगेंस्ट में रेजिस्टेंस ज्यादा कौन है, these are very susceptible to antibiotic, ठीक है। तो कैसा ये ससेप्टिबल है कौन सा, ग्राम पॉजिटिव, और लेकिन रेजिस्टेंस कौन सा है हमारा, ग्राम निगेटिव। तो ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव में रेजिस्टेंस का मतलब क्या है कि अगर एंटीबायोटिक डालेंगे, ठीक है, तो एंटीबायोटिक जब हम, अ, ऐड करेंगे तो उसमें क्या होगा कि जो रेजिस्टेंस है वो सर्वाइव करता रहेगा, वो किल नहीं किया जाएगा एंटीबायोटिक के थ्रू, ठीक, लेकिन जो ग्राम पॉजिटिव है वो ससेप्टिबल होता है, ओके। तो आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं। So thank you everybody for watching this video and, uh, please subscribe my video, uh, subscribe my channel and share this video. और किसी भी प्रकार का इससे लेके कोई भी मतलब regarding with this lecture any comment, any queries, please comment in comment box, okay. तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं।